अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल. और आज हमारे चैनल का सबसे पहला लेक्चर जो कि basic concept of accounting accounting से हम लोग आगाज़ करेंगे और आगे इंशाअल्लाह ताला हम लोग इकनॉमिक्स के, कॉमर्स के, बिज़नेस के, मार्केटिंग के डिफरेंट चैप्टर्स के डिफरेंट टॉपिक्स को हम वक्त वक्त के साथ साथ अपलोड करते रहेंगे। लेकिन आज हम accounting से स्टार्ट कर रहे हैं और accounting का पहला chapter business concept of accounting. इसमें आ, हम accounting को समझने से पहले मेन जो इम्पोर्टेंट बात है वो याद रखिएगा कि accounting बिज़नेस की बनती है, बिजनेसमैन की नहीं बनती। हमने accounting जो करनी है, हमने जो रिकॉर्ड मेंटेन करने होते हैं वो बिज़नेस के कर रहे होते हैं, बिजनेसमैन के नहीं कर रहे होते। बिजनेसमैन सिर्फ इन्वेस्टमेंट करता है, डिसीजन टेकिंग करता है, डिसीजन मेकिंग करता है और बिज़नेस को रन करता है। लेकिन जो ट्रांजैक्शंस हैं, जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं, वो बिज़नेस की रिकॉर्ड होती हैं। और जो इन्वेस्टमेंट बिजनेसमैन बिज़नेस में इन्वेस्ट करता है उसको बिज़नेस में हम उस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को सिर्फ एक रिकॉर्डिंग के तौर पे लिखते हैं, ठीक है। तो हम लोग accounting करेंगे किसकी? बिज़नेस की, बिजनेसमैन की नहीं। अब हम चलते हैं accounting की definition के ऊपर। Accounting की definition को मैंने चार हिस्सों में डिवाइड किया और यही चार स्टेप्स हैं पूरी accounting के। Accounting is an art of recording, classifying, summarising and final result. ये चार चीज़ें हैं जिसे हम एक accounting स्टैंडर्ड्स के मुताबिक, यूनिवर्सल accounting स्टैंडर्ड के मुताबिक हम इसको करते हैं। तो accounting की definition यही चार चीज़ों पे है कि accounting is an art of recording, classifying, summarising, final result. Recording में हम लोग अपनी डेली की ट्रांजैक्शन, डेली ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते हैं। इसको डे टू डे ट्रांजैक्शन भी कहते हैं। इसके लिए मैं आपको इस जगह पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि रिकॉर्डिंग ऑफ डेली ट्रांजैक्शंस क्या है। हम लोगों ने जनवरी की सैलरी पे की, उसे रिकॉर्ड करेंगे। हम लोगों ने फिफ्टीन जनवरी को बैंक चार्जेस पे किए, वो रिकॉर्ड करेंगे। हमने invoice number six, sale invoice number six की हम लोगों ने कमीशन पे किया, उसको रिकॉर्ड करेंगे। जो जो हमारी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होती जाएगी हम उसको रिकॉर्ड करते जाएंगे। अब जो हम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर रहे हैं डेली वाइज, उसमें कोई चीज़ रिपीट भी हो रही है, जैसे बैंक चार्जेस हैं वो यहाँ पे भी रिपीट हो रहे हैं। बैंक चार्जेस जैसे सैलरीज हैं ये फेब की हैं, वो जनवरी की है। इस तरीके से ये हम रिकॉर्डिंग करते रहते हैं। तो ये हमारा रिकॉर्डिंग का प्रोसेस होता है, एक ख़ास फॉर्मेट के तरीके से होता है जिसको हम आगे जाके देखेंगे। लेकिन accounting का सबसे पहला स्टेप, स्टेप नंबर वन जो कहलाता है उसे कहते हैं रिकॉर्डिंग। ये एक ख़ास स्टैंडर्ड के तहत जो है इसको रिकॉर्ड करना होता है, जिसको हम आगे जाके अगले लेक्चर्स के अंदर समझेंगे। इस रिकॉर्डिंग के बाद जो ये हमारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड हुई हैं, ये जो हमारी सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड हुई हैं, हम इनको इनके हेड्स में क्लासीफाई कर देते हैं। ठीक है, अब जितनी दफ़ा भी हम लोगों ने सैलरीज पे की होंगी, सपोज़ जनवरी की टेन के, सपोज़ फेब की हमने फिफ्टीन के, मार्च की ट्वेल्व के, जो भी हमने ट्रांजैक्शंस की होंगी, बैंक चार्जेस जितने भी आ रहे होंगे, कभी हमने ट्वेंटी पे किए होंगे, कभी हमने फिफ्टी पे किए होंगे, कभी फिफ्टीन पे किए होंगे। इसी तरह कमीशन हम लोगों ने किसी इनवाइस पे पे किया होगा twenty five, two fifty, one fifty like this. इसी तरह इलेक्ट्रिसिटी बिल किसी महीने हम लोगों ने जो है वो वन हंड्रेड पे किया होगा, किसी दिन हम लोगों ने नाइन्टी पे किया होगा किसी मंथ में। इसी तरह ऑफिस एक्सपेंसेस हैं, ये तो डेली के डेली चल रहे होते हैं, कभी पंद्रह, कभी बीस, कभी पच्चीस, लाइक this. तो ये सारे यहाँ पे हमारे रिकॉर्डिंग में इस तरीके से आ रहे होते हैं, जिसको हम लोग बाद में हाँ, क्लासीफाई कर देते हैं उनके अपने अपने हेड्स में, ठीक है, ताकि ये फिर एट the end हमें एक बैलेंसेस दे देते हैं ट्वेंटी सेवन के लाइक this. ठीक है, इसी तरह ये अपना बैलेंस दे देगा, ये अपना बैलेंस दे देगा, ये अपना बैलेंस दे देगा, ये अपना बैलेंस दे देगा। तो ये हम लोगों ने इनको क्लासीफाई कर दिया अपने अपने हेड्स के अंदर। तो दूसरा accounting का जो प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ accounting का जो सेकंड स्टेप है वो है क्लासीफाइंग करना उन तमाम ट्रांजैक्शंस को जो हम लोगों ने रिकॉर्ड की है, उन सबको अलग-अलग हेड्स में क्लासीफाई कर देना। और आफ्टर क्लासीफाई हम लोग इसको समराइज कर देते हैं। हम सिर्फ ये जो बैलेंसेस हैं, हम ये बैलेंसेस एक समरी के तौर पे, एक समरी के तौर पे हम ये बैलेंसेस रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो ये एक समराइज तरीके से डाटा हमारे सामने आ जाता है कि हमने एक साल में कितनी सैलरीज पे की, टोटल बैंक चार्जेस कितने किए, कमीशन कितने किए, एक्सपेंसेस कितने किए, ऑफिस एक्सपेंसेस कितने किए, और फर्दर जो जो चीज़ें होंगी उसमें सेल भी आ जाएगी, परचेज भी आ जाएगी, जो कुछ भी होगा वो हमारा सारा डाटा एक समराइज्ड फॉर्म में नज़र आ रहा होगा कि हम लोगों ने कौन कौन सी चीज़ कितना कितना की है।
तो this is the third step के जहाँ पे हम सारे रिकॉर्ड को समराइज कर लेंगे। उसके बाद जब हम वो सारा रिकॉर्ड समराइज़ करेंगे, then उस समराइज रिकॉर्ड से हम लोग अपना फाइनल रिजल्ट निकालते हैं, जिसमें हम लोग क्या देखते हैं कि हमारा प्रॉफिट एंड लॉस कितना है और हमारी बैलेंस शीट क्या शो कर रही है। ये हमारा एक्चुअल हमारा पर्पस accounting करने का मकसद जो है वो ये होता है। बैलेंस शीट हमारे बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन को डिस्क्राइब करती है कि हमारी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, हमारे पास एसेट्स कितने हैं, हमारे पास लाइबिलिटीज़ कितनी हैं, ये हमारी फाइनेंशियल पोजीशन को डिस्क्राइब करती है। जबकि प्रॉफिट एंड लॉस हम लोग ये कैलकुलेट करते हैं कि हम लोगों ने एक साल के अंदर कितना कमाया, ठीक है, हम लोगों को लॉस हुआ, हम ब्रेक इवन पे हैं, हम लोग प्रॉफिट पे हैं। तो ये ये कंप्लीट प्रोसेस ऑफ accounting है जिसमें हमारा काम है सबसे पहला स्टेप, स्टेप नंबर वन कि हमने रिकॉर्ड करना है, स्टेप नंबर टू हमने उस सारे को क्लासीफाई करना है, स्टेप नंबर थ्री हमने उसको समराइज करना है, स्टेप नंबर फोर कि हम लोगों ने फाइनल रिजल्ट पे जाना है। अब कुछ ख़ास टर्म्स हैं जो accounting में यूज़ होती हैं, इन टर्म्स को थोड़ा सा समझना है कि सबसे पहले है capital. Anything a business owns that contribute to build building wealth. कोई भी चीज़ जिसको हम लोग जो बिजनेस अपने पास रख रहा है जिससे वो वेल्थ को बिल्ड करेगा, ठीक है, यानी आसान लफ्ज़ों में जो भी इन्वेस्टमेंट ऑनर की तरफ से बिजनेस में इन्वेस्ट की जाती है, it is called the capital. ठीक है, ये दो तरह के, एक इनिशियल इन्वेस्टमेंट होती है जब बिजनेस स्टार्ट करने के लिए ऑनर आ, कुछ पैसे इन्वेस्ट करता है, कुछ पैसे, कुछ चीज़ें, जो भी चीज़ है, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि ऑनर सिर्फ पैसा ही इन्वेस्ट करेगा, वो Goods की शक्ल में भी कर सकता है, फर्नीचर की भी शक्ल में कर सकता है, चीज़ों की सूरत में वो इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है, capital में वो कैश को भी ला सकता है और चीज़ों को भी ला सकता है। तो what ever जिन भी चीज़ों से वो स्टार्ट करेगा बिजनेस को, वो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कहलाएगी। और इन फ्यूचर भी वो बाद में भी देखता है कि मुझे अपने बिजनेस को ग्रो करना है और ग्रो करने के लिए वो फर्दर अगर कुछ इन्वेस्टमेंट और करता है तो वो एडिशनल इन्वेस्टमेंट होगी, और ये दोनों ही चीज़ें जो हैं ये capital है। इन शॉर्ट कि जो कुछ भी आ, कारोबार का मालिक जो है वो बिजनेस में डालेगा अपने पास से, वो सारे का सारा कंसीडर होगा capital. इसके बाद नेक्स्ट टर्म है drawings. Anything that owner withdraw from business for his personal use. अपने प्राइवेट यूज़ के लिए अगर ऑनर कोई भी चीज़ बिजनेस से विड्रॉ करता है तो उसे Drawings कहते हैं। बहुत आसान है, चाहे वो पैसों की सूरत में हो, चाहे वो चीज़ों की सूरत में हो, जो कुछ भी बिजनेसमैन बिजनेस से विड्रॉ करेगा उसे Drawings कहते हैं। रिलेशन क्या है capital और Drawings का? Capital, सपोज बिजनेसमैन ने हंड्रेड के से बिजनेस स्टार्ट किया, और उसके बाद वो टेन के बिजनेस से विड्रॉ करता है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, चाहे वो चीज़ों की सूरत में करे चाहे कैश की सूरत में। तो नेट उसके capital की वर्थ क्या रह जाएगी, नाइन्टी के। तो ये रिलेशन है capital का और ड्राइंग का। Capital जो इन्वेस्टमेंट बिजनेस को मिली, चाहे वो बिजनेस स्टार्ट करते हुए मिली हो, चाहे ड्यूरिंग the time उसको जो है चलते हुए बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए इन्वेस्ट किया गया हो, वो तमाम चीज़ें capital है। और जो चीज़ है वो बिजनेस से विड्रॉ कर लेगा कारोबार का मालिक अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए, कारोबार का मालिक अपने पर्सनल यूज़ के लिए जो भी चीज़ विड्रॉ करेगा ऑनर अपने पर्सनल यूज़ के लिए, वो चीज़ें Drawings कहलाएंगी। इसके बाद नेक्स्ट टर्म जो accounting में बहुत यूज़ होती है वो है Goods. Goods क्या है? The things which are bought and sold by the business. कोई भी चीज़ जिस चीज़ में बिजनेस डील कर रहा है, जिसको इस पर्पस से ख़रीद रहा है कि इसको बेचना है, उसे Goods कहते हैं। ये बहुत समझने की चीज़ है कि Goods क्या होंगे। इसके लिए मैंने तीन एग्जाम्पल्स ली हैं। पहली एग्जाम्पल मैंने टेक्सटाइल कंपनी की ली कि टेक्सटाइल कंपनी जो कि कपड़ा बनाती है वो सबसे पहले धागा परचेज कर रही है, उस धागे को प्रोसेस करके कपड़ा बना रही है। तो इस सिनेरियो में जो ये यार्न है ये है Goods, ठीक हो गया। और जो इसको प्रोड्यूस करके फैब्रिक है जिसे बेच रहे हैं वो भी Goods. उसके बाद अगर फर्नीचर कंपनी की तरफ आए, फर्नीचर कंपनी में परचेज ऑफ फर्नीचर दो सिनेरियो हो सकते हैं, या वो फर्नीचर परचेज कर रहा है बिजनेस फॉर सेल, या वो परचेज कर रहा है फॉर बिजनेस यूज। अगर फॉर सेल, अगर फर्नीचर परचेज करने का पर्पस फॉर सेल है तो ये Goods हैं, और अगर फर्नीचर परचेज करने का मकसद बिजनेस यूज़ के लिए है, फॉर एग्जांपल काउंटर बना लिया हम लोगों ने अपने शोरूम पे, फर्नीचर शोरूम पे हम लोगों ने काउंटर बना लिया, तो वो Goods नहीं कहलाएंगे, वो फर्नीचर कहलाएगा। और अगर फर्नीचर हम इसलिए ख़रीद रहे हैं क्योंकि हमारी फर्नीचर कंपनी है और हमने इसको बेचना है, तो यह है Goods. अच्छा, अगर फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और वो मैन्युफैक्चर करने के लिए वुड परचेज कर रही है तो वो वुड Goods. अगर वो फर्नीचर कंपनी फर्नीचर सेल करने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए लेग्स परचेज कर रही है तो वो लेग्स Goods. अगर वो फर्नीचर कंपनी सोफ़ा बनाने के लिए कपड़ा परचेज कर रही है तो वो कपड़ा Goods. इसी तरह एक एग्जांपल और, मोबाइल शॉप। अगर मोबाइल शॉप जो है मोबाइल्स परचेज कर रही है फॉर सेल तो मोबाइल को कहेंगे Goods. अगर वो मोबाइल शॉप अपने बिजनेस यूज़ के लिए मोबाइल ले रही है तो वो Goods नहीं कहलाएगा, वो सिंपली मोबाइल ही रहेगा।
अच्छा, यहाँ तक ये Goods की हम लोगों ने एग्जांपल्स ली कि Goods क्या चीज़ें हैं जिसमें बिजनेस डील कर रहा है, इन विच बिजनेस डील, जिसके अंदर बिजनेस डील कर रहा है वो हमारे Goods होंगे। इसके बाद नेक्स्ट टर्म कहलाती है Purchases। When Goods are purchase, अब ये जो Goods हम लोगों ने ऊपर समझा, जब इन्हें परचेज किया जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं? Purchases। Accounting में हम उसे क्या लिखते हैं? Purchases। जब भी Goods परचेज किए जाते हैं, Goods क्या है? जिसे हमने for the sake of sale हम लोगों ने उसको परचेज किया, तो जिसमें हम लोग डील कर रहे हैं, जो हमारे बिजनेस का मेन मकसद है, तो वो जब हम लोगों ने परचेज किया तो accounting में उसको Purchases से लिखा जाता है। इसी तरह है Sales। Goods जो हम लोगों ने परचेज किए, जब हम वो बेचते हैं, वो Goods जो हम लोगों ने खरीदे ही इस पर्पज से हैं कि इसको हम लोगों ने सेल करना है, चाहे वो प्रोसेस करके हो, चाहे वो कम्प्लीटली रेडी हो और एज it is उसको हम सेल कर दें, दोनों सूरतों में जब भी हम ये Goods सेल करेंगे तो वो कहलाएगी accounting लैंग्वेज में Sales। तो जो Goods हम परचेज करेंगे Purchases, जब Goods हम सेल करेंगे तो Sales। Goods का एक यूनिट भी अगर हम सेल करें तो Purchases ही लिखेंगे, परचेज नहीं लिखेंगे। Goods का एक भी यूनिट अगर हम सेल करें तो सेल नहीं लिखेंगे, Sales ही लिखेंगे। ये accounting रूल है। परचेज रिटर्न और purchase return outward. Purchase return क्या है? When Goods return to supplier, हम लोगों ने Goods खरीदे, हमें पसंद नहीं आए, या उसके अंदर कोई फॉल्ट है, या वो हमारी कोटेशन के मुताबिक नहीं है, तो हम वो सप्लायर को वापस कर देंगे। तो ये वापस करना परचेज रिटर्न कहलाएगा, क्योंकि हमने परचेज किया, परचेज करने के बाद हमने उसको सेल कर दिया, तो ये परचेज रिटर्न कहलाएगा। इसमें जब हमने परचेज किया तो Goods हमारे पास इन हुए, और जब हम लोगों ने उस जो हम लोगों ने परचेज किए वो हम लोगों ने सप्लायर को रिटर्न कर दिए, तो जब रिटर्न करेंगे तो वो जो Goods हमारे पास आए थे वो वापस चले जाएंगे, तो वो आउट हो जाएंगे। इसीलिए इसको कहते हैं रिटर्न आउटवर्ड। याद रखने के लिए कि परचेज रिटर्न को रिटर्न आउटवर्ड क्यों कहते हैं, क्योंकि ये परचेज किए आए हमारे पास, और क्योंकि हमने रिटर्न कर दिए चले गए तो आउट हो गए, तो इसे रिटर्न आउटवर्ड कहेंगे। इसी तरह सेल रिटर्न।
Sale return when the goods return by the customer. जब भी कस्टमर को हम, कस्टमर हमारा हमें Goods वापस कर देगा तो वो हमारा सेल रिटर्न कहलाएगा। हम लोगों ने सेल की, उसको पसंद नहीं आए, उसकी कोटेशन के मुताबिक नहीं थे, उसमें किसी किस्म का डिफेक्ट था, उसने हमें वापस कर दिए, कस्टमर ने हमें वापस किए, तो this is called sale return. इसी को रिटर्न इनवर्ड कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जब हम सेल करते हैं तो Goods हमारे पास से आउट हो जाते हैं और जब वही Goods हमारे पास वापस आ जाएं तो हमारे पास इन हो रहे हैं, इसीलिए सेल्स रिटर्न को रिटर्न इनवर्ड कहते हैं। ये चीज़ मैंने आपको समझाने के लिए लिखी है ताकि ये एक्सप्लेन हो जाए। अक्सर ये मिक्स हो जाता है कि रिटर्न इनवर्ड क्या और रिटर्न आउटवर्ड क्या है। तो return outward purchase return, return inward sales return. इसके बाद है हमारे पास debtors, accounts receivable, a person or company that owes money. For example, we sold goods to XYZ company on credit. So XYZ company is our debtor. अगर हम किसी को उधार पर चीज़ बेचते हैं और हमने उससे पैसे नहीं, ये मैं आसान करके आपको definition एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि अगर हम लोग किसी को चीज़ बेची, किसी कस्टमर को चीज़ बेची लेकिन पैसे नहीं लिए, तो जिनसे हम लोगों ने पैसे लेने हों तो वो हमारी बुक में हमारे लिए Debtors कहलाते हैं, यानी अकाउंट्स रिसीवेबल। यूरोपियन लैंग्वेज में Debtors और अमेरिकन लैंग्वेज में अकाउंट्स रिसीवेबल, लेकिन ज़्यादातर ये आपको अकाउंट्स रिसीवेबल से ही यूज़ होता नज़र आएगा, लेकिन Debtors भी होता है। तो जिनसे हमने पैसे लेने हैं वो हमारी बुक्स में हमारे लिए Debtors हैं, यानी अकाउंट्स रिसीवेबल। इसी तरह Creditors, Creditors वो लोग जिनको हमने पैसे देने हैं, हमने उधार पे चीज़ ले ली लेकिन अभी हमने उनको पे नहीं किया, तो ये लोग हमारे लिए क्या है, Creditors हैं। हमारी जिम्मेदारी है कि हमने इनको रिटर्न करने, हमने इनको पैसे वापस करने हैं, और इन्हीं को दूसरा नाम दिया जाता है अकाउंट्स पेएबल का, यानी ये अभी पेएबल है, पे नहीं हुए, पेएबल पे नहीं हुए, रिसीवेबल रिसीव नहीं हुए, रिसीव होने वाले हैं, पे होने वाले हैं, ठीक है। तो Debtors वो लोग जिनसे हमने पैसे रिसीव करने हैं और Creditors जिनको हमने पैसे देने हैं, जो, जो हमारी लाइबिलिटी है, और Debtors एज अ हमारे एसेट, इनके ऊपर हम बाद में डिस्कस करेंगे कि एसेट्स और लाइबिलिटीज़ क्या है। तो ये बेसिक टर्म्स हैं accounting की जिन्हें समझना बहुत ज़रूरी है, और ये अगर कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएं तो आगे की जो है accounting समझ में आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि ये टर्म्स जानना बहुत ज़रूरी है।
तो हम लोगों ने इनमें टर्म्स में एक हमने पढ़ा Creditors, एक हमने पढ़ा Debtors। Creditors वो जिनको हमने पैसे देने हैं, Debtors वो जिनसे हमने पैसे लेने हैं। Purchases, जब हम Goods परचेज करते हैं तो उसे हम बुक्स में Purchases लिखते हैं, और जब हम Goods सेल करते हैं तो हम उन्हें Sales लिखते हैं। इसके अलावा जो भी चीज़ हम परचेज करें जो हमारे Goods नहीं हैं, जिसमें हम डील नहीं कर रहे हैं, वो जो कुछ भी हम परचेज करेंगे, फर्नीचर परचेज करेंगे, फर्नीचर लिखेंगे। इसके अलावा हम लोग जो है टूल्स परचेज करेंगे, टूल्स लिखेंगे। लेकिन वो Goods जिनको हम लोगों ने सेल करने के लिए परचेज किया है तो Purchases, और वही Goods जब सेल कर देंगे तो Sales लिखेंगे। और परचेज रिटर्न को रिटर्न आउटवर्ड और Sales रिटर्न को रिटर्न इनवर्ड कहते हैं, क्योंकि परचेज आउट हो रही होती है, वापस जा रही होती है, रिटर्न हो जाती है तो उसे रिटर्न आउटवर्ड, और जो Sales है क्योंकि वो Goods हमारे पास आए होते हैं और हम उनको जो है हमारे पास से गए होते हैं और हम उन्हें वापस ले रहे होते हैं रिटर्न की सूरत में, तो रिटर्न इनवर्ड वो हमारे पास वापस हमारी इन्वेंट्री में आ रहे होते हैं। Goods को मैंने एक्सप्लेन कर दिया, जिसके अंदर बिजनेस डील कर रहा है वो हमारे Goods कहलाते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने पढ़ा Capital वो इन्वेस्टमेंट है जो ऑनर बिजनेस में करता है, बिजनेस के लिए वो Capital है। वो दो सूरतों में आ सकती है, एक जब वो बिजनेस को स्टार्ट कर रहा है तब, और एक वो चलते हुए बिजनेस में कुछ पैसे मजीद इन्वेस्ट करता है तो वो भी हमारा Capital है। Drawings क्या है, जो भी बिजनेस से ऑनर अपने पर्सनल यूज के लिए, प्राइवेट यूज के लिए विड्रॉ करेगा वो हमारे लिए Drawings हैं। और इन दोनों का Capital और ड्राइंग का रिलेशन क्या है कि Capital में से Drawings को लेस कर दें तो नेट Capital बनता है कि अब जो ऑनर बिजनेस के ऊपर राइट रखता है वो इतने का रखता है। इसके अलावा हम लोगों ने Accounting की definition पढ़ी। यही प्रोसेस ऑफ Accounting है जिसके लिए मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखने लगा हूँ कि ये प्रोसेस ऑफ Accounting क्या है, definition क्या है। आर्ट है Accounting किस चीज़ का, रिकॉर्डिंग का। रिकॉर्डिंग का मतलब होता है कि हमने डेली बुक बनानी है जिसे journal, ledger, trial balance, final account. Journal, ledger, trial balance, final account. Recording के प्रोसेस को Accounting में कहते हैं जर्नल, जो कि डेली बुक है, जो कि और हम अपनी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। उन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को हम पोस्ट करते हैं किस चीज़ में? लेजर में। लेजर से हम लोग उसको समराइज करते हैं, जो कि एक शॉर्ट फॉर्म बन जाती है, शॉर्ट फॉर्मेट बन जाता है, ट्रायल बैलेंस कहलाता है, जिसमें तमाम आपकी ट्रांजैक्शंस को जो है वो सिर्फ बैलेंसेस के थ्रू हम लोग चेक कर सकते हैं कि एक अगर हमने देखना हो कि सैलरी एक्सपेंसेस कितने हुए तो वो हमें आसानी से दिखे जा सकते हैं, तो उसे कहते हैं ट्रायल बैलेंस। उसे हम ट्रायल बैलेंस में समराइज कर लेते हैं। और फिर जब ये ट्रायल बैलेंस बन जाता है, मेन काम होता है ट्रायल बैलेंस, जब ट्रायल बैलेंस बन जाता है तो फिर उसके बाद हम उस ट्रायल बैलेंस से अपना फाइनल अकाउंट या फाइनल सेट स्टेटमेंट बनाते हैं, जिसको दो हिस्से हैं, एक प्रॉफिट एंड लॉस है, एक बैलेंस शीट है, जहां प्रॉफिट एंड लॉस को देखा जाता है, कैलकुलेट किया जाता है, और बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन को चेक करने के लिए बैलेंस शीट देखी जाती है, फाइनेंशियल पोजीशन। तो ये हमारा accounting का प्रोसेस कहलाता है, प्रोसेस ऑफ accounting. ये स्टेप्स क्या हैं हमारे, ये प्रोसेस ऑफ accounting कहलाता है। तो ये हमारे basic concept थे जो आज हम लोगों ने देखे हैं, और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर जो मैं अपलोड करूंगा उसमें मैं एक्सप्लेन करूंगा accounting इक्वेशन, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, तो हम उसके ऊपर नेक्स्ट लेक्चर के ऊपर जो है उसको डिटेल डिस्कस करेंगे accounting इक्वेशन, और आहिस्ता आहिस्ता फिर हम इस तरह अपने फर्दर अपने लेक्चर्स और balance profit and loss accounts और इन चीज़ों के ऊपर जाएंगे, जैसे कि बैंक रिकन्सिलेशन को भी देखेंगे, लेकिन अभी वो बहुत आगे की चीज़ है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग accounting इक्वेशन को समझेंगे, उसके ऊपर जो है वर्क करेंगे, विद एग्जांपल्स करेंगे, ताकि उसमें हमारा सारा क्लियर हो जाए कि बेसिकली accounting इक्वेशन क्या है। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।